हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू सुनीता किचन, तो गर्मी बहुत हो रही है, आज हम बनारे जा रहे हैं तर्बूज का सर्बत, तो चलिए आज की सर्बत वाली रेसिपी स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले हम चिया सीड को पानी में फुलाएंगे, इसलिए हमने कटोरी म इतना चिया सीड ले लिया है, इसमें डालेंगे पानी और पंदरा से बीस मिनट में ये सोख हो जाएगा, तर्बूज के सर्बत के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक खुब मीठा स्वादिष्ट तर्बूज, जिसे दुकान में ही आप कट करके चैक कर ले, हम तर्बूज इस साइड दूद के साथ फेटने के लिए हम बड़े-बड़े तर्बूज के पीस को रखे हुए हैं, सर्बत बनाने के लिए हम जार में डालेंगे थोड़ा सा दूद और बड़े-बड़े पीस में जो हम तर्बूज काट के रखे थे उसे डालेंगे दूद में और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे तर्बूज और दूद ब्लेंड करने के बाद उसे हम पतीले में खटा करते जाएंगे और बाकी तर्बूज और दूद को फिर से ब्लेंड करेंगे तर्बूज और दूद को ब्लैंड करते समय हमें ध्यान यह देना है कि हम दूद के साथ तर्बूज को खुब अच्छे से ब्लैंड करें तर्बूज के छोटे मोटे पीस जो दूद में रह जाएंगे तो अच्छे नहीं लगेंगे तो make sure कि आपका दूद बहुत अच्छे से ब्लैंड हो डालेंगे पतीले में और थोड़ा सा तर्बूज हमारा भी और बचा है थोड़ा सा दूद डालेंगे इसे भी अच्छे से ब्लैंड करेंगे क्योंकि घर में पापा आ हुए हैं तो हम एक ग्लास में तो सुगर फ्री सर्बत बनाएंगे इसलिए हम सुगर फ्री का यूज करेंगे बाकी में हम रुआबजा डाल कर सर्बत बना के आप लोगों दिखाते हैं जितने भी हम तर्बूज के छोड़े पीस हम काट के रखे थे पूरे सर्बत में हम अच्छे से मिलाएंगे देखिए कलर इसका कितना अच्छा आया हुआ है ये पापा का सर्बत त्यार हो रहा है क्योंकि हम चीया सीट भी फुलाए थे बट उन्हें चीया सीट का टेस्ट अच्छा नहीं लग रहा है ना तो मना किये हैं डालने के लिए इसलिए उनके सर्बत में हम चीया सीट नहीं डालेंगे इस जार में सुगर फ्री सर्बत्यार हो रहा है डालेंगे सुगर फ्री तो हम यहाँ पर पिसा हुआ सुगर फ्री का डब्बा है दो चम्मच सुगर फ्री डालेंगे इस ट्रॉक की मदद से खुब अच्छे सी मिलाएंगे डालेंगे इसमें चमच अभी हमारे पापा जी के लिए एकदम त्यार हो गया है अब जो बाकी बचा हुआ सरबत है उसमें रुआबजा डालेंगे हम यहाँ पर चीनी से मीठा नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पर रुआबजा से मीठा कर रहे हैं रोज सरबत है ये जो बॉटल यूज़ कर रहे हैं चाहे आप ये बॉटल यूज़ करें चाहे रुवाबजा यूज़ करें दोनों का टेस्ट लगभख सेम ही होता है जो आपके घर के पास अबलेबल हो आप वो ख़रित के लाएं यहाँ पर हम मिठास चेक कर रहे हैं कि ये मीठा हुआ की नहीं और ये बहुत सही तरीके से मीठा हुआ था थोड़ा सा कम था उसको बढ़ा दिये हैं ये सरबत बहुत टेस्टी बना हुआ था रुवाबजा को हम अच्छे से कर्चुल से मिला रहे हैं किसी भी सरबत में चिय शीड़ आप इस स्टेज में बर्फ भी यूज़ कर सकते हैं बर्ट थंड अभी भी है और तर्भूज तो हमारा थंड़ा ही था दूद भी थंड़ा है तो बर्फ की जर्वत नहीं है आपकी इच्छा हो तो आप यूज़ कीजिए लेंगे ग्लास और डालेंगे हमारे सरवत को एक बार तरबूज और दूद का इस तरीके का सरवत जरूर बनाईए दिल दिमाग दोनों तर उताजत हो जाता है महाबते सरवत की रेसिपी होती है डैन मिलेंगे एक फिर से नई रेसिपी के साथ अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप लोगों ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए तो बाई बाई फ्रेंड